हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे फिर से IEX की। IEX जो कि एक मल्टी बैगर स्टॉक जरूर रहा है, चालीस पैंतालीस रुपये के आसपास यहाँ पर काम किया करता था। तो यहाँ से स्टॉक जो है पहुँचता है लगभग तीन सौ अठारह रुपये के आसपास में। तो देखिए एक बिल्कुल मल्टी बैगर स्टॉक रहा है। और यहाँ पर आप देखेंगे इसकी भी आरएसआई जो थी वो यहाँ पर भी सिक्सटी को क्रॉस किया, बट अभी थर्टी फाइव के आसपास की आरएसआई है। तो थर्टी फाइव की आरएसआई यानी सिक्सटी से काफ़ी कम है, तो यहाँ पर स्ट्रेंथ काफ़ी कम है। अगर आप देखेंगे इस टाइप का चार्ट पैटर्न को ये फॉलो कर रहा है। इस वाली लाइन को जब इसने इस वाली लाइन के थ्रू ये स्टॉक जो है आप देखेंगे ऊपर जाता हुआ नज़र आ रहा था और यहाँ पर इस वाली लाइन का ब्रेकडाउन दिया। ब्रेकडाउन देने के बाद देखिए जो सपोर्ट लेवल था वही इसके लिए अब रेजिस्टेंस बनता हुआ नज़र आ रहा है। इसके ऊपर ये स्टॉक नहीं जा पा रहा है। अगर बात करें ऊपर के लेवल से तो जो दूसरा रेजिस्टेंस जो था वो यहाँ पर ये फेस कर रहा था और बार बार जो है स्टॉक यहीं से रिजेक्ट होता हुआ नजर आ रहा था। वीकली चार्ट पे आप क्लियरली देख पा रहे हैं, इसे हम डेली चार्ट पे भी देखेंगे। ये इसका सपोर्ट लेवल अभी बना हुआ है और इसके ऊपर स्टॉक देखिए काफ़ी कैंडल्स इसके अंदर बन चुकी हैं और लगातार स्टॉक जो है इन्हीं लेवल्स के ऊपर जो है अपना सपोर्ट लेता हुआ नज़र आ रहा है। तो देखना होगा कि यहाँ पर ये सपोर्ट ले पाता है या फिर जो ट्रेडिंग सेशन अभी बचे हुए हैं उसके अंदर इसके नीचे की क्लोजिंग आती है। तो ये एक इंटरेस्टिंग रहेगा। और इसके बाद देखते हैं मंथली चार्ट के ऊपर 56 की आरएसआई है, यहाँ पर हमें 60 की आरएसआई चाहिए। तो यहाँ पर भी देखिए आरएसआई काफ़ी ड्रॉप हुई है, तो यानी स्ट्रेंथ ड्रॉप होती हुई इसकी नज़र आ रही है। डेली चार्ट पे देखेंगे तो आपको चार्ट इस टाइप के दिखाई देगा। और देखिए क्लियरली जैसे मैंने आपको वीकली चार्ट पे दिखाया था, ऊपर के लेवल पे अच्छा खासा यहाँ पर रेजिस्टेंस है और नीचे के लेवल पे एक अच्छा खासा सपोर्ट जोन भी बना हुआ है। तो बिल्कुल जो, जो स्टॉक है आप देखिए इसी लाइन के आसपास आकर बार बार बाउंस करता है, बट आपको देखना होगा कि जब बार बार एक ही लाइन के आसपास स्टॉक आ रहा है तो हो सकता है उसको ब्रेक भी कर दे। तो नीचे का लेवल आपको जो ध्यान रखना है वो जो क्लोजिंग है वो आपकी जो होनी चाहिए वो 176 के ऊपर की होनी चाहिए और 175 भी आप लगा सकते हैं। तो 175 एक सेफर साइड में लेके चलिए, क्योंकि जो लाइन है वो डिक्लाइनिंग लाइन है, यानी स्टॉक जो है आज 176 का है तो यहाँ पर 175, तो 175 के नीचे की अगर क्लोजिंग आनी स्टार्ट हो जाती है स्टॉक काफ़ी ज़्यादा वीक हो सकता है। 162 और 151 के लेवल्स भी दिखा सकता है, क्योंकि जब इस टाइप की जो सपोर्ट जोन्स ब्रेक होते हैं जो लॉन्ग टर्म से होल्ड होते हैं तो उसके अंदर काफ़ी जोरदार डिप हो सकता है। ऊपर के लेवल के लिए 184 का लेवल आपको ध्यान रखना है। 184 को लेवल को जब ब्रेक करेगा तब स्टॉक जो है 199 तक पहुंच सकता है और 199 को ब्रेक करना इसके लिए काफ़ी ज़रूरी है, तभी इसके अंदर कोई शानदार तेज़ी आती हुई नज़र आएगी और इसको जो है लगभग 214 215 तक ले जा सकती है। बट अभी स्टॉक का नीचे का लेवल 175 पर नजर रखिए, इसको ब्रेक करेगा तो 161, 162 और 151 को टच कर सकता है और ऊपर का लेवल 184 then 199, इनके लेवल के ऊपर आपको नजर रखना काफ़ी जरूरी है। 199 तो एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बना ही हुआ है और वहाँ तक स्टॉक दो बार जा भी चुका है, बट इसको ब्रेक नहीं कर पा रहा है। तो इस टाइप से नीचे का लेवल 175 ऊपर 199, अगर आप थोड़ा सा लॉन्गर टर्म के लिए इस चीज़ को देख रहे हैं। अगर डेली चार्ट पे भी देखें तो 34 के आसपास की आरएसआई है, हमें 50 की आरएसआई चाहिए, यानी यहाँ पर भी स्ट्रेंथ अभी उतनी नहीं है कि स्टॉक मल्टीबैगर बन सके।
तो बिल्कुल स्टॉक अच्छा है, बट थोड़ा सा लेवल्स को ध्यान रख के चलिए। अगर ट्रेडिंग कर रहे हैं तो स्टॉप लॉस लगा के चलिए, अगर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो, तो थोड़ा सा टाइम पीरियड अपना बढ़ाना होगा और चार्ट के अंदर जब स्ट्रेंथ आना स्टार्ट करें या फिर ट्रेंड थोड़ा चेंज होना स्टार्ट हो, उसके बाद ही आपको फ्रेश बाय करना है या फिर इसे एवरेज आउट करना। उससे पहले अभी आपको इसको जब तक डाउन ट्रेंड में है आपको इसे आ, कोई भी इसके अंदर पोजीशन बड़ी नहीं बनानी है। Thank you, धन्यवाद।